नमस्कार, मैं विनोद कुमार आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ जो आज आप लोग सब ज्वाइन कर रहे हैं हमारे एक्सपोर्ट सीरीज में, जिसका बेसिक उद्देश्य ये है कि आप सब लोगों को एक्सपोर्ट से अवगत कराया जाए, एक्सपोर्ट कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, कहाँ करते हैं और कैसे आप सब लोग एक्सपोर्ट से जुड़ें और अपना अपना बिजनेस एक्सपोर्ट के जरिए बढ़ाएँ। आज हम लोग बात करेंगे कि एक्सपोर्ट्स India में कैसे होता है, कैसे चला आ रहा है और आगे कैसा होगा, ताकि आप सब लोगों को एक बैकग्राउंड मिले कि एक्सपोर्ट में हमने क्या-क्या करना है और किस किन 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 चीजों से अवगत रहना है। देखिए, अगर आप पुरातन काल देखें तो बार्टर मतलब तुम्हारा चीज मेरे पास और मेरी चीज तुम्हारे पास, ये सिस्टम चलता था क्योंकि पैसे का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, सिर्फ आदान प्रदान का कॉन्सेप्ट था, जहाँ पे हम लोग चीजें लेते और सामने अपनी चीजें देते। और कई बार हमारे पास खुद के लिए तो काफी होता ही था, बट एक्स्ट्रा होता था। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास अगर मैंने मछली पकड़ी है दरिया में से, तो वो मछली मेरे पास एक्स्ट्रा है, मैं किसी को देके उससे दान या सब्जी या कपड़े या कुछ और खरीदूं। सिमिलरली जो भी चीजें मुझे चाहिए होती वो सब चीजें हम लोग कंटिन्यूअसली ढूंढते थे उन सब लोगों के पास जो आसपास हमारे रहते थे। वैसे ही जो पुरातन सोसाइटी थी वैसे ही बिना पैसे के रिसोर्सेज को शेयर करते करते आगे बढ़ी। अब जब अपने गाँव में अपने जगहों पे हम लोगों ने आदान प्रदान किया, धीरे धीरे ये हुआ कि भाई हम लोग को तो दूर जगह पे जाके ये चीजें बांटनी चाहिए या देनी चाहिए या लानी चाहिए दूसरी जगह से, तो व्हील का आविष्कार हुआ करीबन 3500 बीसीई में। तो जब वो आविष्कार हुआ तो मवेशियों के ऊपर, बैलों के ऊपर, घोड़ों के ऊपर, केमल के ऊपर हम लोग चीजें डाल के लेके लेके जा रहे थे और उनको लंबे रस्तों पे ट्रांसपोर्ट करने के लिए यूज कर रहे थे। इससे क्या हुआ कि धीरे धीरे जो हम लोग अपने इर्द गिर्द 50, 60, 70 किलोमीटर के इर्द गिर्द जो ट्रेडिंग चल रही थी, वो ट्रेडिंग 200, 500, 600 किलोमीटर तक पहुँच गई। तो बट ये काफी नहीं था। क्यों? क्योंकि हम लोग देखिए कोई एक ग्रुप रह रहा है रेगिस्तान में तो उसको सब्जियाँ चाहिए। कोई एक ग्रुप रह रहा है समुद्र के पास तो उसको आ, बाकी चीजें भी चाहिए, और जो समुद्र के पास नहीं रह रहे उनको समुद्र वाली चीज चीजें चाहिए। तो ऐसे कई बार कई कई चीजें थी जो हमको जरूरत थी, और वो जरूरत की चीजें हम लोगों ने सब ट्रांसपोर्ट करना चालू किया। लैंड रूट्स भी अगर आप देखें तो पूरे वर्ल्ड में देखिए, फॉर एग्जांपल जैसे हम लोग सिल्क रोड बोलते हैं, तो सिल्क रोड मतलब एक तरफ से चाइना था और दूसरी तरफ से मेडिटेरेनियन सी था, जिसमें वो सब देश जहाँ पे हम लोग सिल्क हो, गोल्ड हो, टी हो, कई सारी ऐसी वैल्यूएबल चीजें हम लोग ट्रेड कर रहे थे, स्पाइसेस हो। और ये आ, कुछ समय के लिए नहीं, बहुत पुरातन काल से, क्लासिकल इरा से या मिडीवल इरा जिसको हम लोग बोलते हैं वहाँ से, तो ये सिल्क रूट जो हम लोग बोल रहे हैं बहुत बहुत पुराना था। देखिए अगर आप ये मेरे पीछे जो ये मैप है इसको देखते हैं तो राइट फ्रॉम इस्तानबुल से लेकर फुजित्सु जो कि या शंघाई जो कि एकदम एक्सट्रीम एंड पे है, वहाँ तक ये सिल्क रोड चलता था, जो भारत को भी टच करता था, हिंदू कुश टच करता था अफगानिस्तान के जरिए। और हमारे यहाँ से भी जो ट्रेडर्स थे वो सामान लेके जाते थे और दूसरी जगहों पर बेचते थे, और दूसरी जगहों से सामान लाते थे और यहाँ पे बेचते थे। अब ये सिर्फ लैंड रूट पे सामान ट्रांसपोर्ट करना इजी नहीं था, तो लुटेरे होते थे। कई बार ऐसा भी होता था कि भाई आ, कोई बीच में किसी के मुल्क से गुजर रहे हैं तो उनको बोला भैया ये सामान यहीं छोड़ दो, आप आप लेके नहीं जा सकते, या हमारे लिए इसमें से कुछ छोड़ दो। तो कई बार ऐसा होता था कि ये लैंड रूट सेफ नहीं थे। तो एक और रास्ता जो उस उस समय निकला वो था समुद्री जहाजों का, जो जो सेल सेल्स पर चलते थे। देखिए हवा से जो हवा के जोर से जो चलते थे, तो ये जहाज न सिर्फ ट्रेड के लिए बल्कि इन जहाजों पे आर्मीज भी जाती थी प्रोटेक्ट करने के लिए कि कोई पायरेट या दूसरे लोग उसको सामान को उठा के न, न ले जाएँ। इतना कीमती सामान होता था, कई बार गोल्ड होता था, कई बार कपड़े होते थे, कई बार स्पाइसेस, मतलब कई सारी चीजें, अनगिनत चीजें, मिनरल्स जो होते थे। तो इनके साथ हमारे लोग जो है, आर्मी जो नेवीज जिनको बोलते थे, उनको साथ में सिपाहियों को भेजते थे कि भैया आप जाके, और फिर भी इन्हीं इन्हीं जगहों पे कभी पायरेसी होती थी, कभी पायरेट्स आके पूरा जहाज लूट जाते थे, डुबा देते थे, एटसेट्रा एटसेट्रा। और इसी बीच अगर आप देखें तो भारत में लोग, कई सारे लोग इन समुद्री जहाजों की वजह से India आए और India में, India से कई चीजें उनको अच्छी लगी खरीदने लायक कि भाई दो दो तीन बंदरगाह थे उस टाइम पे। जैसे आप देखेंगे कि सूरत में एक पोर्ट था 1608 में, जो जहाँ पे ट्रेडिंग रिलेशन चलती थी, कई कई सारी ट्रेडिंग वाली कंपनियाँ आती थी। इसके बाद देखिए आप मुंबई जैसे शहर, मैड्रास जो उस टाइम पे बोला जाता था, कलकत्ता जहाँ पे पोर्ट्स थे, वहाँ पे स्ट्रेटेजिकली ये सब मर्चेंट्स आके धीरे धीरे हमारे कंट्री से जो हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज थे, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स थे, आ, लाते थे और जो बेसिक रॉ मटेरियल थे, कॉटन हुआ, इंडिगो हुआ, सिल्क हुआ, वो सब जिनकी डिमांड बहुत ज्यादा थी यूरोपियन मार्केट्स में, यहाँ से लेके जाते थे। चाय भी, इंडिगो भी, तो ऐसी कई सारी चीजें थी जो वहाँ यहाँ से लेके जा रहे थे। इसके बाद, और ये कब से देखिए 1608, 1608 में एक्चुअली ब्रिटिश आए थे India में ट्रेडिंग करने के लिए। इनके साथ कई और देश भी आए, पुर्तगाल भी आया, फ्रेंच भी आए, कई सारे देश आए कि भाई हमको भी India से कई सारी चीजें खरीदनी है। और उस टाइम पे अगर आप देखें अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में इजाद हुआ स्टीम इंजन का। स्टीम इंजन मतलब अब जो बोगियाँ, जो चीजें हम लोग गो, घोड़े से या बैलों से चढ़ाते थे, वो अब स्टीम इंजन के जरिए चलने लगी। तो लंबी लंबी डिस्टेंसेस हम लोग कवर करने लग गए। जो इनएफिशिएंसी थी गुड्स ट्रांसपोर्टेशन में, प्री इंडस्ट्रियल जिसको इरा बोलते हैं हम लोग, उसमें तो इससे इंडस्ट्रियल ईरा आने में बड़ी मदद हुई, जिसमें गुड्स हम लोग एक जगह से दूसरी जगह फटाफट पहुँचा सकते थे, लोअर कॉस्ट पे, लॉन्गर डिस्टेंसेस पे। और सबसे इंपॉर्टेंट, ये स्टीम इंजन ना सिर्फ रेलगाड़ियों में या और कहीं आए, पर ये स्टीम इंजन जहाजों में भी आए। तो जहाज भी बिना लोगों के चलने लगे। जो पहले चप्पू लगा बिठा बिठा के, चप्पू पे लोग बिठा के उनको हम लोग चलाते थे, वो चेंज होके स्टीम इंजन पे लग गया। और जैसे मैंने बोला, स्टीम इंजन जैसे ही आया वैसे ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया पूरे वर्ल्ड में, जब कई सारी चीजें फटाफट फटाफट बनने लगी, क्योंकि बनना बनता कहीं था और बिकता कहीं था, बड़ा इजी था। तो सिर्फ अपने लिए ही बनाना काफी नहीं हुआ, पूरे विश्व के लिए बना लोग बनाने लग गए और एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेट करके इस वो उसने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को जन्म दिया। आगे चल के ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को अब देखिए कई सारी चीजें चाहिए होती थी। अब कई सारी चीजें मतलब रॉ मटेरियल, अपने आपने भैया बोल दिया कि भैया हम लोग जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में मैंने एक इंडस्ट्री खोली है, फॉर एग्जांपल टेक्सटाइल की, अब उसको कॉटन चाहिए तो वो कॉटन थोड़ा बहुत तो नहीं चाहिए, बहुत सारा चाहिए, तो कहाँ से लाएँगे? तो कहीं ना कहीं से लेके आना पड़ेगा। तो यही समय था जब आप देखें कि ईस्ट India कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी आई India और सबसे पहला एक जंग, छोटी सी बैटल जो हो, बैटल ऑफ प्लासी जिसको बोलते हैं 1765 में, वो हुई India में। और इनका मकसद ही यही था कि भाई हमारे यहाँ से जितने भी रॉ मटेरियल हैं, सॉल्ट पेट्री हुआ, डाइज हुए, आयरन ओर हुआ, वीट हुआ, कॉटन तो बेसिक था वहां पे मैनचेस्टर में जो मिल्स बनी थी उनको फीड करने के लिए ताकि कपड़ा उससे बन बन पाए। और ये लूट प्लंडर ये सब का सिचुएशन तब से स्टार्ट हुई 1765 से, और आज तक हम लोग ये बी टू बी, अब ये कौन लोग थे, वो लोग आए, उन्होंने कुछ एक तबके से बात करी, उनको बोला कि भाई तुम्हारे यहाँ से यही आए, ये ये चीजें हमको दो, उसका पैसा ले लो, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। और ये अब ये उगाने वाले बेचते नहीं थे, कौन बेचते थे? उगाने वाले साहूकारों को बेचते थे, ट्रेडर्स को बेचते थे, मर्चेंट एक्सपोर्टर्स को बेचते थे और मर्चेंट एक्सपोर्टर आगे बेचते थे। तो ये B to B, business to business का एक्सपोर्ट सदियों से चला आ रहा है India से, और ये एक्सपोर्ट जो है आज भी वही चला आ रहा है जिसको हम लोग अब भी ट्रेडिशनल बी टू बी बोलते हैं। तो ट्रेडिशनल बी टू बी मतलब जहां पे मैं किसी एक बिजनेस को ये सामान बेचता हूं, अब वो आगे इसका क्या करता है वो आ, आ, उसकी सिरदर्दी है, मेरी नहीं एज एज अ सेलर। तो क्यों ट्रेडिशनल बी टू बी हम लोग करते हैं, क्यों एक्सपोर्ट होता है? बड़ा सिंपल है। देखिए, सामने से एक आदमी आया, उसने बोला भैया मुझे दो लाख कमीज चाहिए बना के आपसे। तो हमारे यहाँ पे लोगों ने बोला हाँ ठीक है भाई, दो लाख कमीज बन, बना देते हैं और आपको दे देते हैं, आप भले जो मर्जी करे वो करो, बट मेरा माल तो फॉर एग्जाम्पल यूरोप चला गया या जापान चला गया या यूएस चला गया। तो एंट्री बैरियर इसमें बहुत छोटा है कि भाई जिसको माल चाहिए वो मेरे पास आके मेरे से माल बनवा के लेके जाता है, बस उतना ही। अब मुझे उस मार्केट में जाने की, उस मार्केट में समझने की, उस मार्केट को आ, मैं प्रमोशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मुझे सिर्फ अपनी अपना प्रोडक्ट जो है वो इनके स्पेक्स के हिसाब से, जो इनके स्पेसिफिकेशन है वो बना के इनको देना है, बस। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अब न तो मेरा कोई प्रमोशन का, न तो मार्केटिंग का, न तो कोई ऐसा खर्चा है, तो मैं तो ऐसा खर्चा कर ही नहीं रहा। मैं तो सिर्फ बोल रहा हूं कि भैया मेरे यहां से प्रोडक्ट ले जाओ, आ, मैं शिप में डाल के दे दूंगा, उसके बाद तुमको जो करना है करो, उसको नहीं लेना, फेंकना है, बेचना है, जो मर्जी करे करो, तो मेरा कोई खर्चा नहीं, तो मेरा पैसा बच जाता है। बट अगर आप देखें तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है इसमें कि मार्जिन जब मैं ऐसे बी टू बी सेल करता हूं तो बहुत ही छोटा है, बहुत ही छोटा है। क्यों? क्योंकि जो मुझसे खरीदता है वो तो दस लोगों से बात करता है कि भाई तुम दे सकते हो क्या, तुम दे सकते हो क्या, तुम दे सकते हो क्या। जहां से उसको सबसे सस्ता चीज प्रोडक्ट मिले वो वो वहां से खरीदता है। और ट्रेडिशनली बी टू बी जो है उसमें प्रॉफिट बहुत कम होता है और बी टू बी में कंपटीशन भी बहुत होता है। क्यों? क्योंकि आज उसको चाइना से सस्ता मिला तो वो वहां से ले लेगा, आज कल उसको अर्जेंटीना से सस्ता मिला तो कल वहां से ले लेगा, परसों उसको फिलीपींस से सस्ता मिला तो वहां से ले लेगा। ये सिचुएशन है बी टू बी मार्केट की, क्योंकि हजारों की तादाद, लाखों की तादाद तादाद में लोग प्रोडक्ट्स खरीदते हैं, तो इसलिए लो प्रॉफिट है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जब हम लोग बोलते हैं तो आपका कोई कंट्रोल नहीं होता प्राइसिंग पे। आपका सिर्फ ये है कि जो आप ट्रांसफर प्राइसिंग या एक्सपोर्ट प्राइसिंग दे रहे हैं कि भाई मेरे गोदाम से या मेरी फैक्ट्री से माल निकल गया, वो वो आपके कंट्रोल में है। उसके बाद ये बिकेगा कितने में उस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि कितने का बिक रहा है। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग प्रोडक्ट इंडिया में, मेरे एक मित्र हैं वो बेल्ट्स बनाते हैं लेदर के, तो यहाँ पे जब वो आ, बेचते हैं ऑब्वियसली हजारों में letter bags bags belts jackets, कई सारी लेदर की चीजें बनाते हैं और बेचते हैं। तो पांच पांच सौ, आठ आठ सौ, एक एक दो दो हजार क्वांटिटी होती है एक एक मॉडल की। तो वो जो आप पकड़िए साढ़े तीन सौ रुपए में अगर वो बैग लेदर का बना के दे रहे हैं या बेल्ट लेदर, लेदर का बना के दे रहे हैं, तो वो बैग अब कितने में बिकेगा? वो पचास डॉलर में भी बिक सकता है, सौ डॉलर में भी बिक सकता है, बट उसमें एक भी डॉलर एक्स्ट्रा मैन्युफैक्चरर तक नहीं आता, प्रोड्यूसर तक नहीं आता। तो इसलिए कोई कंट्रोल नहीं होता हमारे पास प्राइसिंग पे। बी टू बी में फोकस बी बी टू बी में। अदर जो बड़ी इंपॉर्टेंट एक और बात है जिसको हम लोग बोलते हैं ब्रांड लॉयल्टी। अब मेरे नाम से तो ये जा नहीं रहा, न तो मेरे नाम से बिक रहा है, तो जो खरीद रहा है यूरोप में बैठ के, यूएस में बैठ के, उसको पता ही नहीं है कि बनाने वाला कौन है। तो मेरे से लॉयल्टी उसकी है ही नहीं। हालांकि मैं शायद सबसे बेस्ट प्रोडक्ट बनाऊं और उसको बेचूं, बट उसके लिए तो मैं कोई हूं ही नहीं। सिर्फ जो सामने वाला जो ब्रांड है वो उसका लॉयल है कि भाई अगर मार्क्स एंड स्पेंसर से मैं खरीद रहा हूं यूके में, तो अब ये बांग्लादेश में बना है या इंडिया में बना है या फिलीपींस में बना है या वियतनाम में बना है, उससे उसको कोई लेना देना नहीं। वो मार्क्स एंड स्पेंसर के लिए लॉयल है अपने ब्रांड के लिए। तो मतलब मेरी as a manufacturer, as a producer, as an exporter, मेरी ब्रांडिंग का क्या हुआ? कोई ब्रांडिंग नहीं है मेरी। तो अगर मेरी कोई ब्रांडिंग ही नहीं है तो मतलब मुझे उसका कोई फायदा ओवरऑल नहीं मिल सकता। दूसरी बात देखिए, आपके पास मान लीजिए दो या तीन इंपोर्टर हैं, एक आप मान लीजिए यूएस से है, एक आप मान लीजिए यूके से है, एक आप मान लीजिए अफ्रीका से है, तो मैं कंप्लीटली डिपेंडेंट हूँ उन पे, इंडिपेंडेंट नहीं हूँ। मैं कंप्लीटली डिपेंडेंट हूँ कि भाई वो जब बोलेंगे तब मैं माल बनाऊँगा, बेचूँगा, जब वो बोलेंगे नहीं भाई बस, बस हो गया तब मैं रोकूँगा। तो कोई भी बी टू बी में सप्लायर हो या सेलर हो, ये हर वक्त हमेशा डिपेंडेंट होता है किस पे? अपने बायर पे। और वो डिपेंडेंस, कई बार लोग बोलते हैं कि मैं बड़ा खुश हूँ भाई, मुझे एक्स वाई जी कंपनी या वॉलमार्ट या कोई और एसडा या कोई और कंपनी मुझे ऑर्डर दे रही है और मैं फुलफिल करता जा रहा हूँ। फिर जिस दिन वॉलमार्ट को नया सप्लायर मिलता है कोई और कंट्री से जो पंद्रह पंद्रह सेंट कम देता है तो वो चला जाता है। फिर ये बोलता है आदमी कि अरे भाई मैं तो मर गया, मेरे पास तो काम ही नहीं है अभी। तो ये सिचुएशन है, जब आप बी टू बी का काम करते हो तो तब आपको कंप्लीटली डिपेंडेंट रहना पड़ता है सामने वाले बायर पे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं बार-बार कई बार दोहराता रहता हूँ वो ये कि हम जब भी कस्टमर से नहीं मिलते तो हम एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी खोते हैं। अब आप बोलेंगे कैसी अपॉर्चुनिटी विनोद जी, इसमें क्या अपॉर्चुनिटी है भाई, मेरे को तो अपने माल का पैसा मिल रहा है और मैं तो आराम से बैठा हूँ। बट देखिए, जब मैं अपने कस्टमर से मिलता हूँ तो मुझे समझ आता है कि मैं नया क्या बनाऊँ, नया क्या और कस्टमर को चाहिए जो मैं इसमें एडिशन करके डिलीशन करके उसको अच्छा लगेगा, उसको कलर अच्छा लगेगा, उसको कोई फिट अच्छा लगेगा या कोई डिजाइन अच्छा लगेगा, तो वो मेरे पास वापस नहीं आता। मैं ब्लाइंड साइटेड होता हूँ, मतलब जो बायर बोलता है मैं वही बनाता हूँ, अपना इनोवेशन नहीं होता, ना कोई कोलैबोरेशन होता है, ना मेरा कोई कनेक्शन होता है कस्टमर से, ना मेरी कोई कमिटमेंट है कस्टमर से, क्योंकि मेरा कस्टमर कौन है, सिर्फ ये बायर जो खरीदने वाला है लास्ट वाला, वो मेरा कस्टमर नहीं है। तो जब ये सब होता है तो मैं ये लैक ऑफ कस्टमर कनेक्ट जो है मुझे आगे बढ़ने से, इनोवेशन करने से और अपना ब्रांड बनाने से पूरी तरह रोकता है। आ, मैंने जैसे बोला बी टू बी में कई बेनिफिट्स भी हैं और कई नुक्स भी हैं। चलिए देखते हैं कि और क्या तरीके हैं और क्या मॉडल्स हैं जो हम लोग यूज कर सकते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट आज की तारीख में जो मॉडल चल रहा है उसके बारे में आपसे थोड़ा डिस्कशन करूँगा मैं।
जिसको हम लोग बोलते हैं एडवांटेज B2C। अब एडवांटेज B2C क्यों है? देखिए, सबसे पहले अभी हम लोग ने बात करी कि भाई आ, मैं अगर कस्टमर को डायरेक्टली बेचता हूं, अब कैसे बेचेंगे, क्या बेचेंगे, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले यह कि अगर मेरा कस्टमर मुझसे खरीदता है, कि विनोद कुमार से अगर कोई कस्टमर आज कोई चीज खरीदता है तो फीडबैक वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव मुझे ही मिलता है, तो मुझे उससे सीखने की प्रेरणा मिलती है कि भाई ये फीडबैक है तो मुझे कैसे चेंज करना है, क्या करना है। उसका मतलब ये है कि मैं इनोवेशन कर रहा हूं, मैं कोई तरीका, मैं तरीका ढूंढता हूं कि कैसे मैं अलग बनूं, कैसे मैं डिफरेंट बनूं, कैसे मैं एफिशिएंट, एफिशिएंसी इंक्रीज करूं, कैसे मैं ज्यादा प्रोडक्टिव बनूं। और यही चीजें हैं जो मुझे ग्रो करने में मदद करती हैं। अगर मेरे पास ये सब चीजें नहीं हो तो मैं ना तो फीडबैक मेरे पास आएगा, मेरे पास फीडबैक सिर्फ बायर का आएगा, अरे भाई इतना ये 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 इतने साइज इतने कम कर दो, ये ऐसा कर दो, बट जो डेवलपमेंट है मैं वो कर नहीं पाऊंगा। मैं सिर्फ बायर के लिए ही डेवलपमेंट कर पाऊंगा, कस्टमर के लिए नहीं। और अमूमन देखा जाता है कि जितने भी मार्केट्स में जब हम लोग बायर को देखते हैं, जब हम लोग और उसको कंपेयर करते हैं जो कस्टमर होता है, कस्टमर को कई बार कुछ अलग ही चाहिए होता है, बट बायर के पास अवेलेबल जो होता है वो उसको खरीदना पड़ता है। तो ये फीडबैक लूप जो है ये बहुत छोटा है B2C मॉडल में, मतलब फटाफट मेरे पास उसकी इंफॉर्मेशन आती है और मैं एडजस्ट कर सकता हूं मेरे प्रोडक्ट लाइंस, मेरी सर्विसेज, मेरे ऑफरिंग्स, जो मार्केट तक फटाफट नया कोई चीज लाए और you know मैं आगे आगे बढ़ पाऊं वहां से। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात देखिए, हम लोग अभी रतन टाटा जी का जस्ट देहांत हो गया आ, आ, कुछ दिन पहले, तो देखिए आप वहां से सॉल्ट से लेकर ज्वेलरी तक वो प्रोडक्ट क्यों बनाते थे? क्योंकि हमारा सबका विश्वास था उस ब्रांड पे, उस नाम पे, टाटा के नाम पे। और वो जो विश्वास था वो उनको कोई भी प्रोडक्ट बेचने में मदद करता था। आज अगर आप बोलें कि टाटा की बनी हुई कोई भी वस्तु हो, आप सब फटाफट जाके खरीद खरीद लेंगे बिना सोचे। तो ये है कि भाई आ, मैं वो तभी कर पाऊंगा जब सामने वाला कस्टमर को पता हो कि भाई ये प्रोडक्ट विनोद कुमार का बनाया हुआ है, तो विनोद कुमार ये ब्रांड है, तो इस ब्रांड का मुझे प्रोडक्ट अच्छा लगता है, इसकी कस्टमर सर्विस अच्छी लगती है, इस इस ब्रांड को आ, का वैल्यू जो है जो मुझे मिल रहा है वो अच्छा लगता है, और इस ब्रांड पे फाइनली मुझे ट्रस्ट है, तभी तो मैं ये ब्रांड बिल्डिंग करूंगा। और कल को जाके ये ब्रांड बिल्डिंग ही मेरे लिए सबसे श्रेष्ठ तरीके का पे आउट है, जिसको हम लोग बोलते हैं, या वैल्यूएशन है। वैल्यूएशन सिर्फ ब्रांड की होती है, बाकी प्रोडक्ट, फैक्ट्रीज, ये सब तो आती जाती रहती हैं। तो अगर मैं अपना ब्रांड बना पाऊं, कस्टमर के सामने रख पाऊं, उसको बोल पाऊं कि भैया हमारे पास जो कस्टमर एक्सपीरियंस आपको मिल रही है वो और कहीं नहीं है, आप फीडबैक दीजिए, आप जैसा भी आपको लग रहा है, जैसा भी जो भी आपको हमसे चाहिए उसके बारे में हमसे वार्तालाप करिए। तो ये कम्युनिकेशन जो होता है उसको धीरे धीरे ठीक करके जब आप कस्टमर बिना बिना सोचे आप पे ट्रस्ट करता है तो तभी ब्रांड बनता है। और वो बनाना, ऐसे हजारों ब्रांड India में बने हैं जो लाखों करोड़ रुपए के हैं, और वो है किसी एक बिजनेस की रियल कमाई। और वो कमाई मैं बार बार बोलता रहता हूं, वो करने के लिए हर उद्यमी को सक्षम होना होना पड़ेगा। अगर आपको कंपेटिटिव रहना है, अगर आपको सस्टेनेबल रहना है, अगर आपको लंबे समय तक काम करना है। जब आपके पास डायरेक्ट कस्टमर होता है और बिचौलिए नहीं होते, तो ऑब्वियस है कि आज की तारीख में जब मैं प्रोडक्ट बेचूं, अगर यूरोप में प्रोडक्ट बिक रहा है, मान लीजिए कोई एक शर्ट बिक रही है तीस डॉलर की और मैं वो तीन सौ रुपए में या साढ़े तीन सौ या चार सौ रुपए में बना पा रहा हूं, तो प्रॉफिट तो ज्यादा होगा ही, क्योंकि वो जो सामने वाला जो खरीद रहा है वो तो ज्यादा में खरीद रहा है, बहुत ज्यादा में खरीद रहा है, क्योंकि मैं तब कंपीट कर रहा हूं पूरे विश्व में कि कौन कितने में बेच रहा है, चाहे वो ब्रांड हो नहीं हो। बट जब मैंने बिचौलियों को अलग कर दिया, डिस्ट्रीब्यूटर को अलग कर दिया, होलसेलर को अलग कर दिया, जो टिपिकली मेरी परसेंटेज, जो प्रॉफिट की परसेंटेज हो वो ले लेते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि एक रुपए की चीज दस रुपए में बेचते हैं, तो तब मेरे पास तो एक रुपया ही आता है, मेरे पास कोई नौ रुपए या आठ रुपए नहीं आते। तो डायरेक्ट सेलिंग जो अप्रोच है, business to consumer, business consumer को डायरेक्टली बेच रहा है, तो ये एक्सपोर्टर को मदद करता है लार्जर पोर्शन ऑफ प्रॉफिट लेने में, जिससे कि न सिर्फ आप आगे डेवलपमेंट कर पाते हैं, बट देखिए आप प्राइसिंग स्ट्रेटजी आप पे दारमदार है पूरा उसका, आपको जो मर्जी करे वो प्राइसिंग डाल सकते हैं, आप जितने हो हो सकता है उतने कंपिटिटिव बन सकते हैं वर्ल्ड मार्केट में और तब भी प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। तो ये जो कंट्रोल है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए अब बट अगर आपने बोला कि भैया चलो बी टू सी में तो हम लोग आ जाएं, बट उसमें हजारों लोग ऑलरेडी दौड़ रहे होंगे तो क्या क्या करेंगे? तो मुझे भी उनके साथ दौड़ना पड़ेगा, उनके आगे रहना पड़ेगा, ताकि मैं भी अट्रैक्टिव प्रपोजिशन दे पाऊं मेरे कस्टमर को। तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए, ये आप India में हो, आप गांव में हो या कहीं और पे भी हो, कंपटीशन तो आपके पास है ही। ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है जहां पे हमारे पास कंपटीशन सामने नहीं रहता। हर क्षेत्र में, हर जगह पे हमको कंपटीशन मिलता ही मिलता है, बट कंपटीशन की वजह से हम लोग बेटर बनते हैं, ना कि जीना छोड़ देते हैं या दौड़ना छोड़ देते हैं। तो वो हायर कंपटीशन मिले कोई इश्यू नहीं। दूसरी बात, अब इसमें कॉन्स भी है। देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला, अब जब हमको डायरेक्टली कंज्यूमर के पास जाना है तो कंज्यूमर को मेरे बारे में पता कैसे चलेगा? कैसे कंज्यूमर ये डिसाइड करेगा कि भाई ये विनोद कुमार का ही चीज बड़ी अच्छी है, बढ़िया है, मुझे ये खरीदनी चाहिए, ये सस्ते में मिल रही है, या जो भी रीजन यूएसपी है मेरा, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? कैसे ये कस्टमर मैं एक्वायर करूंगा, कस्टमर एक्विजिशन का कॉस्ट क्या रहेगा, तो इसके लिए क्या करें, उसके लिए जो भी खर्चा करना पड़े। देखिए, पुराने जमाने में क्या होता था, हम लोग टीवी पे, न्यूज़पेपर पे, रेडियो पे, पता नहीं कहाँ बिल बोर्ड्स पे, पता नहीं इतनी सारी जगहों पे एडवर्टाइजिंग करना पड़ता था कि हमारा दम निकल जाता था। बिजनेस, छोटा बिजनेस, छोटा उद्यमी ये कंपटीशन में नहीं आ सकता था। लेकिन ये सब, ये सब पूरा टर्न अराउंड हो गया है। और अगर आप देखते हैं आज आप फेसबुक खोलते हैं तो उसमें कई सारे एड्स होते हैं और 90% वो लोग के एड्स होते हैं जो छोटे, सूक्ष्म या लघु उद्योग होते हैं, वो एडवर्टाइजिंग कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उसका खर्चा एक कस्टमर तक पहुंचने का खर्चा दस रुपया, बारह रुपया, पच्चीस रुपया, तीस रुपया, वो एक्सपेंडेबल है। और वो सब जो चेंज है, ये चेंज जो है ये आया है डिजिटल युग की वजह से, जहां पे भी, जहां पे कि आपको 2000 कस्टमरों को के सामने आने के लिए कोई 20 लाख रुपया खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। 2000 कस्टमर को रीच करने के लिए आपको सिर्फ मेरे हिसाब से छह हजार, आठ हजार रुपया खर्च करना पड़ेगा। ये जो युग है ये आया है बेसिकली इंटरनेट की वजह से, जहां पे हर कोई आदमी जो भी इंटरनेट पे है वो खरीदारी कर रहा है, वो प्रोडक्ट्स के बारे में जान रहा है, वो सर्च करता रहता है कि कौन सा प्रोडक्ट। देखिए, आप सब लोग जब सर्च करते हैं कोई भी प्रोडक्ट के बारे में, आपको पता भी नहीं होगा कि भाई कौन सा प्रोडक्ट है, बट आप सर्च करते हैं, आपको इंफॉर्मेशन मिलती है क्या कि भाई ये प्रोडक्ट फला फला है, इतनी कंपनियां बना रही हैं, इतने का रेट है, हर कोई चीज आज इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। मतलब ये भी अवेलेबल है इंटरनेट पे कि आप किस चीज को ढूंढ रहे हैं, और जब आपको, जब आपको आपका इंफॉर्मेशन है वहां पे, तो ये डेटा कि आप क्या ढूंढ रहे हैं सबके पास जाता है। कौन से सबके पास? जो आपको बेचना चाहते हैं।
जो आपको अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं। और इसी वजह से जो मार्केट प्लेसेस हैं पूरे विश्व में, अमेज़न है, ईबे है, एटसी है, नून है, मतलब कई सारे सौ के ऊपर वेबसाइट्स हैं, मार्केट प्लेसेस हैं जो बहुत बड़ी हैं, और छोटी का तो मुकाबला ही नहीं, नंबर ही नहीं है, मतलब लाखों लाखों में है मार्केट प्लेसेस, जो निश निश मार्केट प्लेसेस हैं जहां पे कई सारे प्रोडक्ट बिकते रहते हैं। और ये कैसे बिकते हैं? क्योंकि इनके पास ए, मतलब लाखों करोड़ों कस्टमर आते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं प्रोडक्ट और खरीदते रहते हैं। और प्रोडक्ट <coughs> वो प्रोडक्ट जो आप घर बैठे घर बैठे पूरे विश्व में बेच सकते हैं। कैसे? E-commerce पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, कस्टमर भले कहीं पे भी वर्ल्ड में बैठा हो, उसने कहीं सर्च किया, वो जिस मार्केट प्लेस पे आप हैं वो मार्केट प्लेस उसको मिल गई, या आपकी खुद की वेबसाइट मिल गई, आपका इंस्टाग्राम मिल गया, या आपका फेसबुक का पेज मिल गया, या आपका गूगल का पेज मिल गया। तो ट्रेडिशनल रिटेल चैनल के मुकाबले जिसमें ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज होती थी, ट्रेड नेटवर्क्स होते थे, डिस्ट्रीब्यूटर होते थे, B2C एक्सपोर्टर को इसमें से किसी भी चीज की आवश्यकता नहीं है। अब आप बोलेंगे कि भैया ये क्या है, भाई ऑनलाइन स्टोर्स तो बनने में टाइम लगता है, समझने में टाइम लगता है, टेक्नोलॉजी से हम वाकिफ नहीं है, एटसेट्रा एटसेट्रा। बट उसी की वजह से हम लोग आप सब लोगों के लिए ये प्रोग्राम लाए हैं ताकि आप सब लोग समझ पाए कि ये छोटे से छोटे बच्चे का खेल है, छोटे से छोटा बच्चा भी ये कर सकता है, और इसमें कोई एमबीए, कोई टेक्निकल नॉलेज, कोई एजुकेशन, स्पेशल एजुकेशन या एक्सपोर्ट कोर्स या एक्सपोर्ट डिप्लोमा की कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें सिर्फ आवश्यकता है कि आप एंटरप्रेन्योर हो, आप अपॉर्चुनिटी को पहचाने और उस अपॉर्चुनिटी के सामने आप अपना सोल्यूशन बनाएं। अब आप बोलेंगे कि भैया ये E-commerce तो बड़ी नई सी चीज है, ये मतलब मैं कैसे कर पाऊंगा या कर पाऊंगी। बड़ा सिंपल है, छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको दे देता हूं। चाइना के को देखते हैं, इसी बार बार हम लोग चाइना की बात करते रहते हैं कहीं ना कहीं पे कि भाई चाइना कॉम्पिटिटिव है, ये है, वो है, सब है। आप लोगों को क्या पता है कि पिछले 11 सालों से चाइना E-commerce के ऊपर करीबन साढ़े तीन सौ बिलियन यूएस डॉलर, वापस दोहराता हूं ताकि नंबर आपको मिल जाए, साढ़े तीन सौ बिलियन यूएस डॉलर हर साल E-commerce एक्सपोर्ट पे करती है। अब इसको कंपेयर करें, साढ़े तीन सौ बिलियन ये सिर्फ E-commerce के ऊपर करते हैं, हम 400 बिलियन मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट में करते हैं बी टू बी में, सिर्फ E-commerce में नहीं।
हम 400 बिलियन ही करते हैं पूरे सब एक्सपोर्ट मिला के, प्रोडक्ट्स के, सर्विसेज के लिए के नहीं के नहीं। तो जितना हम लोग पूरा एक्सपोर्ट कर रहे हैं उतना सिर्फ चाइना E-commerce पे एक्सपोर्ट करता है। और ये कैसे, उसके बारे में भी चलिए बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये समझते हैं कि क्या नया आने वाला है। जो भी नया आने वाला है उसकी ट्रेंड पकड़ते हैं और इतनी क्वांटिटी में बना देते हैं कि भाई पूरे वर्ल्ड में इनके अलावा और कोई ना बना पाए या बेच पाए। और अब उसमें क्वालिटी के भी तरीके होते हैं, कौन सी क्वालिटी, कितना कितना रेट है उसका, क्या प्रॉफिट मार्जिन है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। इनके यहाँ पे पैसा भी सस्ता है, बाकी सब भी चीजें हैं, कई सारी चीजें हैं जिनको हम लोग बात कर सकते, जिनके बारे में बात कर सकते हैं। बट बेसिकली दो चीजें हैं कि कस्टमर का ट्रेंड पकड़ना कि क्या आने वाला है, क्या बिक-, बिकने वाला है और क्या बिक रहा है, और उसको अच्छी तादाद में सप्लाई करना, अवेलेबल करना E-commerce के ऊपर। और चाइना ये बखूबी करता है, और एक प्लेटफॉर्म पे नहीं, लाखों प्लेटफॉर्म्स पे पूरे विश्व में। ऐसी कोई, कोई, ऐसा कोई देश नहीं है जहां पे चाइना के प्रोडक्ट्स बिक नहीं रहे पूरे विश्व में, और हर कोई प्रोडक्ट बनाते हैं ये। तो आप बोल बोलेंगे इसमें कि भाई हम भी, हम क्यों नहीं करते, हम भी कर रहे हैं। रुकिए मैं आपको दिखा, सम-, समझाता हूं। देखिए करंट हम लोग बोल रहे हैं कि पूरे विश्व में E-commerce एक्सपोर्ट का मार्केट करीबन 800 बिलियन डॉलर है, 800 बिलियन यूएस डॉलर है। और ये अगले 10 साल में, अगले 10 साल में ये 8000 बिलियन डॉलर होगा। अगर हम लोगों ने इसके बारे में अभी न सोचा तो हम लोग तो वैसे ही पीछे हैं, पीछे और रह जाएंगे। बट लुक, बट जो सोचेंगे, अब सोचिए उनको क्या मिलेगा। 8000 बिलियन डॉलर, एक बिलियन डॉलर में 8700 करोड़ होते हैं। एक बिलियन डॉलर में 8700 करोड़ होते हैं। 8000 बिलियन डॉलर की मार्केट के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें आज, आज की तारीख में 800 बिलियन जो मार-, करंट मार्केट है E-commerce एक्सपोर्ट का, उसमें करीबन thirty, three hundred and fifty billion, मतलब ऑलमोस्ट 40% चाइना कर रहा है। तो अब अगर चाइना कर रहा है 350 बिलियन, भारत ने कितना किया है पिछले कई सालों से, जब से हम कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम भी B to C, direct to consumer या बिजनेस टू कंज्यूमर के एक्सपोर्ट में जाएं, जो 800 बिलियन डॉलर का मार्केट है एनुअली वर्ल्ड ओवर, हम सिर्फ 2 बिलियन डॉलर कर पाए हैं, 2 बिलियन एनुअली। बट 2 बिलियन डॉलर एनुअली कितना होता है? 16,000 करोड़।
सोलह हजार करोड़ का India से बिना किसी इकोसिस्टम के, बिना किसी को पता लगे, चुपचाप सोलह हजार करोड़ का एक्सपोर्ट आज की तारीख में हो रहा है हर साल, ये सिर्फ E-commerce के जरिए। अब और ये कौन सी कैटेगरी, कौन सी सेक्टर है, एटसेट्रा एटसेट्रा, उन सब के बारे में मैं आपको समझाऊंगा। एक लाख साठ हजार करोड़ टोटल अभी तक 2015 से 2024 तक, 2024 मार्च तक India से एक्सपोर्ट हुआ है B to B to C e commerce के जरिए। ये कितने लोगों ने एक्सपोर्ट किया? तीन लाख बी टू सी एक्सपोर्टर ने। एनुअल एक्सपोर्ट हम लोग क्या बोल रहे हैं कि भाई 2030 में या छह साल या सात साल में कितना होगा? 16 लाख करोड़, 200 बिलियन डॉलर यूएस, 16 लाख करोड़ का एक्सपोर्ट होने जा रहा है ये बी टू सी के माध्यम से। और अगर आप इसके बा-, भागीदार नहीं बनेंगे तो आप सोचिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी आप मिस कर जाएंगे। अब आप में से कई लोग बोलेंगे कि अरे भाई हम तो बड़े छोटे शहर से हैं, हमारे पास तो ये क्षमता नहीं है। मैं आपको कुछ इंफॉर्मेशन दिखा दूं। ये इंफॉर्मेशन अमेजॉन ग्लोबल सर्विसेज ने ऑफिशियली रिलीज करी है, जिसको मैंने अपने इसमें प्रोग्राम में डाला हुआ है। अमेजॉन ग्लोबल सेलिंग में छोटी सिटीज जहां से कितने कितने, अ, मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट हुआ, ये देख लीजिए। आनंद गुजरात में 89 मिलियन, गौतम बुद्ध नगर जिसको नोएडा भी हम लोग बोलते हैं 47 मिलियन, तमिलनाडु में करूर 37 मिलियन, हरिद्वार उत्तराखंड 27 मिलियन डॉलर, पानीपत 23 मिलियन, इरोड 24 मिलियन, मुरादाबाद 15 मिलियन डॉलर। ये छोटी-छोटी शहरों से लोग चुपचाप बैठ के एक्सपोर्ट कर रहे हैं और आपको इसकी भनक तक नहीं लगने दी आप आज तक। अब क्या-क्या बेच रहे हैं देखिए। अब आप बोलेंगे भैया हमारा ये प्रोडक्ट है नहीं, ऐसा कौन सा प्रोडक्ट है ये जो बेच रहे हैं, हमारी समझ में नहीं आ रहा। तो चलिए आपको दिखाते हैं। अपैरल, कपड़े, कपड़े लत्ते 35% जो है टॉप कैटेगरी में है। होम फर्निशिंग्स, चादरें, bed, bed sheet, cushion covers, ये सब 20%। ब्यूटी के साधन, ब्यूटी के साधन 40%। अब आप सोचेंगे कि ये कौन से ब्यूटी के साधन है जो India बनाने लगी है और, अ, जो हमको समझ में नहीं आ रहा और, अ,
हमारे India में तो ऐसा नहीं है, बट मैं वो भी आपको दिखाऊँगा, रुकिए। हेल्थ एंड पर्सनल केयर तीस परसेंट, टॉयज पच्चीस टका। और और कौन कौन सी कैटेगरीज हैं जो चल रही हैं, देखिए luggage, office products, furniture, automotive, scientific, industrial supplies, tea, spices, grocery के आइटम, ये सब के सब India से बिक रहे हैं। कई सारी एग्जाम्पल्स मैं लेके आया हूँ चुरा के आप सब लोगों के लिए, ताकि आपको समझ आए कि भाई किस किस प्रकार की चीजें बिक रही हैं और कितने में बिक रही हैं। ये आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर। ये देखिए, अगरबत्ती, पाँच प्रकार की अगरबत्ती, नाग चंपा से लेकर सैंडलवुड, पचौली, लेवेंडर एटसेट्रा। अब देखिए पंद्रह ग्राम, पंद्रह ग्राम का गिफ्ट सेट सात डॉलर पचास सेंट में अमेज़न यूएस में बिक रहा है। कितना हुआ ये? सात डॉलर पचास सेंट, सात डॉलर पचास सेंट में ये अगरबत्ती आपके बाजू वाले दुकान से कितने में मिलती है, और अगर आप बनाने लगे तो कितने में बनेगी, सोचिए इसके बारे में। तो करीबन करीबन छह सौ रुपए की ये बिक रही है। और यही सब अगर आपको पंद्रह ग्राम का सेट बनाना हो तो मेरे हिसाब से अस्सी रुपए में इससे ज्यादा में नहीं बनेगा, बट अवेलेबल है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आप देखिए ऊपर ये जो लिखा हुआ है ना कि भाई कितनी रेटिंग्स आई इसमें, अब देखिए कितनी रेटिंग्स है, तीस हजार लोगों ने ये खरीद के इसको 4.6% की रेटिंग दी है। और उसके नीचे एक और लाइन आप देखेंगे जिसमें लिखा है ten thousand plus bought in past month, मतलब दस हजार लोगों ने एक महीने में इसको खरीदा है। ये सिर्फ यूएस में, मैं सिर्फ यूएस की वेबसाइट दिखा रहा हूँ आपको, अमेज़न की। तो अगर ये इतना बिक रहा है तो हम लोग कर क्या रहे हैं यहाँ घर में बैठ के और बोल रहे हैं कि भाई हम लोग कोशिश करेंगे एटसेट्रा एटसेट्रा। अब देखिए खुद क्या बिक रहा है और कहाँ पे बिक रहा है। ये देखिए पेट प्रोडक्ट्स, ये कंपनी का आपने India में नाम भी नहीं सुना होगा क्योंकि ये कंपनी सिर्फ India में प्रोडक्ट बना रही है और बेच रही है विदेश में। ये 100% एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट है जो India में ये सब पेट्स के लिए प्रोडक्ट बना ही नहीं रही। और देखिए डॉग ट्रीट्स, डॉग ट्रीट्स बना रही है ये कंपनी, स्नैक्स बच्चों के लिए, ये जो, अ, फरी बच्चे होते हैं डॉग्स के लिए, कैट्स के लिए, उनके लिए पच्चीस डॉलर नाइनटी नाइन सेंट्स, पच्चीस डॉलर नाइनटी नाइन सेंट्स में छह पैकेट, चार पैकेट आप देखिए, और देखिए कितने लोगों ने खरीदा है। 200 plus brought in last month, 50 plus brought in last month. तो क्या ऐसी, क्या क्या ऐसी चीजें हैं जो India से बिक रही है ऑलरेडी, और आपको लगता है कि भैया हम लोग, हम लोग का प्रोडक्ट शायद पता नहीं बिके नहीं बिके। इसी वजह से हम लोग आप सबको ये प्रोग्राम में बुलाना चाहते हैं ताकि आप समझ पाएँ कि आगे क्या चलने वाला है और आप कैसे इसका फायदा उठाएँ। रेडर देखिए, ये सब चीजें आपने रोजमर्रा की जिंदगी में हर दिन देखी होंगी। ये kitchen item, dining item, decor item, आप देखिए सब। और इसमें भी देखिए कितने हैं, 56 डॉलर में ये मोड़ा ऑटोमन जिसको बोल, बोलते हैं वो बिक रहा है 56 डॉलर में। यही मोड़ा आपको India में साढ़े चार सौ रुपए में मिलता है। Cushion cover, cushion cover 39 euro, दो सेट ऑफ टू, दो पिलो कवर 39 यूरो, 39 डॉलर सॉरी। तो ये सब चीजें अवेलेबल हैं और लोग खरीद रहे हैं। अब वो क्या खरीदते हैं, कैसे खरीदते हैं, आपको कैसे बनाएँगे, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। Don't go away. तत्सत ये देखिए क्या बेच रहे हैं, छोट काजल, छोटी छोटी चीजें, कुमकुम आदि तेल, फेस ग्लो के लिए आयुर्वेदिक आइटम्स देखिए कहां कहां पे बिक रही हैं। हम बोलते हैं कि नहीं नहीं पता नहीं India में ही नहीं बिक रही, पता नहीं बाहर कोई खरीद रहा है कि नहीं। अरे भाई जाग जाइए, योगा ने पूरे, पूरी दुनिया को समझा दिया है कि आयुर्वेदा से क्या हासिल हो सकता है और उस पर हजारों लाखों लोग ये चीजें खरीद रहे हैं। ऑब्वियसली आपके पास क्वालिटी नहीं होगी तो कोई भी नहीं खरीदेगा, बट क्वालिटी माल आप देंगे तो बिल्कुल आपके पास हर जगह से कस्टमर आएँगे। एक और ब्रांड आप देख लीजिए, ये रा-, अ, राहुल यादव है, मिनिमलिस्ट करके एक ब्रांड बनाते हैं। देखिए विटामिन सी का फेस सेरम है ब्राइटनिंग के लिए, बारह हजार रिव्यूज है। मतलब नॉर्मली जब भी मैं कोई प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदता हूं तो सौ में से एक बार रिव्यू लिख देता हूं। अब देखिए बारह हजार लोगों ने रिव्यू दिया है, एक हजार प्लस पिछले महीने बिक-, बिके हैं ये, और कितने के? बारह डॉलर नाइनटी नाइन सेंट्स के। ये देखिए सब सेरम। और आप बोलते हैं भैया हमारा बाहर से जो आता है India में बिकता है, पर India से जो जा रहा है वो बाहर बिकता है, वो आप देखने की कोशिश करिए। हर कोई चीज जो हम लोग बना रहे हैं India से जा रही है, तो कई सारी ऐसी चीजें हैं जो जा रही हैं। ये देखिए, अब आप बोल रहे हैं केक डेकोरेटिंग के लिए ड्रिप, ऐसी छोटी चीज कोई एक महिला ने, गौरी जी ने बनाई है जो पूरे विश्व में बेच रही है।
स्पार्कल्स नहीं होते जो हम लोग केक्स और कप केक्स और ये सब में डेकोरेशन के जरिए, डेकोरेशन के लिए यूज करते हैं। देखिए fourteen dollar, fourteen dollar ninety nine cents में बिक रहा है ये माल और कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये चीज भी बिक रही है। बट आप पे निर्भर है कि आप कैसे ये कैटेगरी डिसाइड करते हैं, जिसकी भी हम लोग व्याख्या करेंगे आगे सेशंस में। कई सारे एलिमेंट्स हैं, कैफीन शैम्पू, मुल्तानी मिट्टी, मुल्तानी मिट्टी देखिए स्किन एलिमेंट्स का 830 रिव्यूज हैं इस, इस कंपनी को। मुल्तानी मिट्टी के 11 डॉलर में बिक रहा है माल। मुल्तानी मिट्टी ये यूएस में बिक रहा है माल। देखिए राघव जी हैं हिमाचल से, सल, जो बेच रहे हैं सोलन से। तो देखिए इतनी सब बातें आपको मैंने समझाई, इतनी सब चीजें आपको मैंने इस सेशन में समझाई। आपके पास अब बहुत समय है कि आप ये समय लेके समझिए, देखिए कि विश्व में क्या-क्या बिक रहा है और कैसे देखेंगे। बड़ी सिंपल है, हर कंट्री की टॉप वेबसाइट को निकालिए, उसको जाके देखिए, उसमें देखिए क्या बेस्ट सेलर्स हैं, India से बने हुए कौन-कौन से प्रोडक्ट बिक रहे हैं, लोकली बने कौन-कौन से प्रोडक्ट बिक रहे हैं, चाइना में क-, बने कौन-कौन से प्रोडक्ट बिक, बिक रहे हैं। और मैं आपको बोल देता हूं आप सब लोग को कि आज हम लोग ने देखा कि कैसे छोटे से छोटा, छोटे से छोटा उद्यमी पूरे विश्व में अपना डंका बजा सकता है और भारत का हर एक एमएसएमई ये डंका बजा सकता है। सिर्फ आपको हैंड होल्डिंग चाहिए, आपको फोकस चाहिए, और कैसे, क्या, कब होगा, कैसे करेंगे, कहां पे करेंगे, ये सब हम लोग आगे के सेशंस में आप लोग के साथ डिस्कस करेंगे। आज के लिए मुझे लगता है इतना सब जो इंफॉर्मेशन आपको मिला है आ, आ, काफी है। जहां पे भी आपको लगे, देखिए बेस्ट चीज इस प्रोग्राम की ये है कि आप रिवाइंड करके उसको वापस देखिए, और जहां तक भी आपको चाहिए स्लो करिए, पॉज करिए, जो भी आपको जैसे जो, जैसे आपने ये प्रोग्राम देखना है वैसे देखिए। और आप प्लीज हमें फीडबैक दीजिए, नीचे लिखे हुए ईमेल आईडी पे भी इंफॉर्मेशन भेजिए, और India Exports की वेबसाइट तो आप लोग सबको सबको पता ही है, वहां पे इंफॉर्मेशन भेजिए और जुड़े रहिए, ताकि हम लोग ये पूरी इंफॉर्मेशन जो आपको मिली आज, इसकी एक किताब भी बन रही है जो आपको व्याख्यान, हर किसी चीज का व्याख्यान करेगी, हर किसी चीज के लिंक्स, लाइव लिंक्स, हर किसी चीज का एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन ये भी प्रदान करे, करेगी। तो आप India Exports W W W dot India I N D I A X P O R T S dot com पे जाना मत भूलिएगा। प्लीज वहां पे जाके आ, बाकी इंफॉर्मेशन लीजिए हमसे। ये पूरी का पूरा प्रोग्राम फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी से भी कोई अनुदान नहीं चाहिए हमको। आप प्लीज सिर्फ ये इंफॉर्मेशन यूज करिए और फोकस करिए कि कैसे हम लोग E-commerce export पे आगे बढ़ेंगे। आगे के सेशंस में न सिर्फ E-commerce export but B to B export के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो जुड़े रहिए और मिलते हैं अगले हफ्ते। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.